नमस्कार दोस्तों, मैं हूं किशन लाल और आप देख रहे हैं RJ Kishan education YouTube channel. जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव आ जाएगा। जैसा कि आज है संडे, तो संडे को हम विशेष मॉक टेस्ट लेते हैं। जो विद्यार्थी आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उन युवाओं के लिए हम संडे को स्पेशल मॉक टेस्ट 50 क्वेश्चनों का लेकर आते हैं। आज हम बात करें ये मॉक टेस्ट वैसे बात करें तो आर्मी टेक्निकल लेवल पर है, लेकिन ये पेपर सबको देखना है, जो भी जीडी की हो, भले क्लर्क की हो, कोई भी हो, क्योंकि आपको पता है जीके का लेवल सेम है और मैथमेटिक्स का लेवल सेम है, यानी क्वेश्चन का डिफरेंट है कि क्वेश्चन अलग अलग आते हैं। जैसे मान लो कईयों में पंद्रह आते हैं, कईयों में दस आते हैं, अलग अलग, मतलब जीके में कईयों में पंद्रह, कईयों में दस, इस तरह आते हैं, लेकिन लेवल सेम रहता है, इसीलिए सभी को देखना है। और साइंस में थोड़ा सा आपको कई क्वेश्चन हार्ड लगेंगे, क्योंकि टेक्निकल वाले बंदों के लिए मैंने क्वेश्चन इंक्लूड किए। तो बड़ी शानदार आज की क्लास होने वाली है। क्लास सभी विद्यार्थियों को पूरा देखना है, क्योंकि क्लास के अंत में मैं एक महत्वपूर्ण सूचना भी आप सभी को देने वाला हूं, तो क्लास के अंत तक बने रहेगा, बड़ी शानदार क्लास हो जाएगी और वो सूचना आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, जो आर्मी की रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन विद्यार्थियों के लिए। चलिए दोस्तों, बिना देरी की आज के सेशन की बात कर लेते हैं। पचास क्वेश्चन हम करने वाले हैं, जिनमें जीके की बात कर लेते हैं। जीके के आपको पूरे दस क्वेश्चन मिलेंगे, क्योंकि जीके आपको पता है टेक्निकल वालों के लिए दस जीके के आते हैं। और बात कर लेते हैं फिजिक्स की बात कर लेते हैं मैं, तो फिजिक्स के आपको पता है टेक्निकल वालों के कितने क्वेश्चन आते हैं, पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। और बात कर लेते हैं केमिस्ट्री की बात कर लेते हैं, केमिस्ट्री टेक्निकल वालों के लिए कितने क्वेश्चन आते हैं, दस क्वेश्चन आते हैं। और बात कर लेते हैं थर्ड की बात करें, यानी तीन सब्जेक्ट आपको बता दिया। चौथे की बात करें वो आती है क्या, मैथमेटिक्स, एम लिख देता हूं मैं मैथमेटिक्स के लिए, वो आपके पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। टोटल मिला के आपके कितने क्वेश्चन हो गए, पचास क्वेश्चन हो गए। तो क्लास बड़ी शानदार होने वाली है। चलिए दोस्तों, बिना देरी किए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले सभी विद्यार्थियों को जय हिंद, राम राम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माँ शारदे। चलिए बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन जैसा कि अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे हैं, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। महात्मा गांधी ने प्रसिद्ध डांडी यात्रा किस स्थान से शुरू की थी? जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। तो आप सबको पता होगा अहमदाबाद, गुजरात में जो अहमदाबाद नामक स्थान है वहां से शुरू की थी। और आपको पता होगा गांधी जी का जो आश्रम था साबरमती आश्रम, वहां से शुरुआत की थी। और बात कर लेते हैं डांडी मार्च यानी डांडी यात्रा की शुरुआत कब हुई थी? बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को हुई थी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को हुई थी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। और बात कर लेते हैं, यहाँ से एक क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट बनता है, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो आप सबको पता होगा अहमदाबाद को भारत का क्या कहा जाता है, मैनचेस्टर कहा जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है दो। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। क्वेश्चन क्या है, महाभारत के लेखक कौन है? तो महाभारत के लेखक आप सबको पता है, जल्दी से सभी विद्यार्थी बताने की कोशिश करेगा। महाभारत के लेखक की बात करें तो वेद व्यास जी है, जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। और बात कर लेते हैं, आप सबको पता होगा जयशंकर प्रसाद की एक प्रसिद्ध हम बात कर लेते हैं कामायनी। कामायनी किसकी रचना है? काफी बार क्वेश्चन आ जाता है कामायनी, तो कामायनी किसकी रचना आपको याद रखना है, जयशंकर प्रसाद की है। कालिदास की बात कर लेते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, मेघदूत किसकी रचना है? काफी बार एग्जाम में आ भी चुका है, मेघदूत किसकी रचना है, तो आपको करना है कालिदास। और भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को कहा जाता है। तुलसीदास की बात कर लेते हैं, रामचरितमानस, आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। रामचरितमानस की बात करें तब तो आपको क्या करना है, आपको करना है तुलसीदास। और रामायण की रचना की बात करें तो वो आपको पता होगा कौन है, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, वाल्मीकि है। रामायण की रचना वाल्मीकि है, जबकि तुलसीदास जी रामचरितमानस की रचना की है। रामचरितमानस आप लिख सकते हैं ये चीज। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, बहुत ही शानदार आपको क्लास लग रही है तो क्लास को दिल से लाइक कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन के सामने, भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति आप सबको पता होगा कौन थे, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं, बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। और द्वितीय राष्ट्रपति की बात करें वो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, और प्रथम उपराष्ट्रपति की बात करें तब भी आपको डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन करना है, यानी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वितीय राष्ट्रपति तथा प्रथम उपराष्ट्रपति थे, याद रखिएगा। और आपको कमेंट करके बताना है भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर चार आपके स्क्रीन के सामने, योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? तो आप सबको पता होगा योजना आयोग की स्थापना की बात करें तो वो की गई थी 1950 में। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे हैं, बी बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और यहाँ से क्वेश्चन बनता है, आप सबको पता होना चाहिए 2015 में, कब 2015 में यदि हम बात करें तो योजना आयोग का हम बात करें, योजना आयोग की जगह किसका ये निर्माण यानी किसके स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई। योजना आयोग के स्थान पर किसकी, नीति आयोग, आपको पता है 2015 में, ये आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं एक क्वेश्चन जो एग्जाम में काफी बार आ जाता है, आरटीआई। आरटीआई का मतलब होता है सूचना का अधिकार। आरटीआई का मतलब क्या होता है? सूचना का अधिकार। ये कब पारित हुआ? ये एग्जाम में काफी बार क्वेश्चन आ चुका है, तो आप सबको पता होगा सूचना का अधिकार हुआ था 2005 में पारित। कब हुआ था? 2005 में। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आप याद रखिएगा, सूचना का अधिकार कब पारित हुआ? 2005 में पारित हुआ, आरटीआई भी जिसे कहते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर पांच आपके स्क्रीन के सामने क्या है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप की बात करें, जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। तो आप सबको पता होगा एशिया महाद्वीप है, वो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। और आपको पता होगा सबसे बड़ा मरुस्थल की बात करें तो वो है सहारा मरुस्थल। वो कहाँ है आपको कमेंट करके बताना, मैंने काफी बार बता भी चुका हूं मैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है आपका, साउथ अमेरिका। यहाँ चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, ये तो कोई इंपॉर्टेंट वैसे नहीं। अगला क्वेश्चन नंबर छह आपके स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? यानी तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कह दो या इस तरह लैंग्वेज लिख दो तो आपको पता होगा तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर की बात करें तो वो आपको पता होगा राष्ट्रपति होता है। जो ऑप्शन नंबर क्या बोल रहे हैं, ए बोल रहे हैं, बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। यहाँ से इंपॉर्टेंट काफी बार क्वेश्चन आ जाता है। अब भारत का राष्ट्रपति मैंने बताया था, आज आपको कॉमेंट करके बताना क्लास पूरी होने के बाद या अभी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं सात आपकी स्क्रीन के सामने। जूल जनजाति किस क्षेत्र में, सॉरी किस देश में पाई जाती है? जूल जनजाति आप सबको पता होगा, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे दक्षिण अफ्रीका, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। आपको पता होगा दक्षिण अफ्रीका का प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति कौन था? काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको पता होगा नेल्सन मंडेला था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं आठ आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। पानीपत का जो तीसरा युद्ध था किन के बीच लड़ा गया था? तो पानीपत का तृतीय युद्ध आप सबको पता होगा, जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच लड़ा गया था। आपको पता होगा कब लड़ा गया था यह तृतीय युद्ध। तृतीय युद्ध की बात करें तो आपको पता होगा सत्रह सौ कब इकसठ में लड़ा गया था। कब लड़ा गया था? सत्रह सौ इकसठ में लड़ा गया था। और आपको पता होगा प्रथम युद्ध की बात कर लेते हैं, फर्स्ट जो पानीपत का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? आप कई बार एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लेता है, पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। और सेकंड की बात कर लेते हैं, जल्दी से बताएगा सेकंड जो पानीपत का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? द्वितीय विश्व मतलब द्वितीय पानीपत का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? आपको बताना चाहिए पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में काफी बार आ जाते हैं। और आप सबको पता होगा प्रथम कई बार क्वेश्चन ऐसे आ चुका है, पानीपत का प्रथम युद्ध किन किन के बीच हुआ था? तो बाबर और आपको पता होगा इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर नौ आपकी स्क्रीन के सामने, नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से आप सबको पता होगा, जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है, सरोजिनी नायडू प्रसिद्ध है। आपको पता होगा भारत कोकिला किसे कहा जाता है? इन्हीं को कहा जाता है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए सभी विद्यार्थियों को। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर दस आपकी स्क्रीन के सामने, युद्ध में बहादुरी व साहस के लिए दिए जाने वाला सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो युद्ध में हम बात कर लेते हैं बहादुरी या कहे वीरता के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है वो परमवीर चक्र है। सर्वोच्च की बात करें कौन सा? परमवीर चक्र है। और आपको पता होगा खेल क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार की बात कर लेते हैं तो वो आपको पता होगा कौन सा, जल्दी से बताएगा, राजीव गांधी खेल रत्न है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। अब आपकी भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स शुरू हो गई है, क्योंकि टेक्निकल वालों की बात कर लेते हैं आपको 10 जीके के क्वेश्चन आते हैं और फिजिक्स के 15 क्वेश्चन आते हैं, तो फिजिक्स के अब हम 15 क्वेश्चन करने वाले हैं और जीडी वाले वो साइंस के अंतर्गत शामिल कर सकते हैं। वैसे एक दो क्वेश्चन आपको नहीं आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, उनको आप मैं बताता जाऊंगा जीडी वालों को कौन कौन सा क्वेश्चन नहीं आएगा, वो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए दोस्तों ये फर्स्ट क्वेश्चन है वो जीडी वालों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये मात्र और मात्र टेक्निकल के लिए मैंने इंक्लूड किया है।
बल का वी में सूत्र होता है। तो बल का वी में सूत्र सभी को पता होगा। एफ बराबर क्या होता है आपको पता है, एफ बराबर एम ए होता है। एम का मतलब होता है मास और ए का मतलब होता है त्वरण। तो आपको पता होगा द्रव्यमान गुणा त्वरण होता है। बल बराबर क्या होता है ये आपको पता होगा, द्रव्यमान गुणा त्वरण होता है। कई बार क्वेश्चन आपके आ सकता है डायरेक्ट कि बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणा त्वरण होता है। अब आपको पता है यदि हम बात करें द्रव्यमान, यानी आपको पता है जब वी में सूत्र निकाला जाता है एम एल टी की घातों के रूप में, यानी जो मूल सात राशियां होती है उनके रूप में आपको पता होगा निकाला जाता है। जो वी में सूत्र होता है वो किन के बीच में निकाला जाता है, जो सात मूल राशियां होती है उसी के अनुसार निकाला जाता है। तो यदि हम बात करें सात मूल राशियों की, तो यहाँ आपको पता है यदि द्रव्यमान की बात करें ये तो आपको पता है मूल राशि है। द्रव्यमान क्या है, मूल राशि है। जबकि आपको पता है त्वरण मूल राशि नहीं है तो इसको हम चेंज कर लेते हैं। त्वरण क्या होता है आपको पता है, यदि हम बात करें त्वरण का मात्र होता है मीटर पर सेकंड की घात माइनस दो, ये आपको पता होगा ये होता है। और द्रव्यमान की बात करें तो एम होता है। द्रव्यमान का क्या होता है, यानी हम वैसे बात करें तो केजी होता है। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है, केजी होता है। तो आपको पता है ये तो किसका है, द्रव्यमान का है। अब आपको पता है द्रव्यमान को मास कहते हैं, तो एम के रूप में घात रखेंगे तो एम की घात कितनी हुई, एक हुई। अब बात कर लेते हैं आगे लंबाई, लेंथ, एल का मतलब होता है लेंथ, लेंथ की घात कितनी है, एक है, एम वन एल वन। आगे बात कर लेते हैं ये समय है, सेकंड का घात माइनस दो, ये क्या है, समय है, इसका मतलब टी की घात माइनस टू टाइम, ठीक है। तो आपका क्या होगा, वी में सूत्र होगा किसका, बल का, बल का वी में सूत्र होगा M one L one T minus two, M one L one T minus two वाला कौन सा है, जल्दी से देख लीजिएगा। जो ऑप्शन नंबर माइनस की टी की घात माइनस टू है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो क्या बता रहे, ये बता रहे, बिल्कुल साथियों का जवाब सही है। अब आपको दो तीन वी में सूत्र में इंपॉर्टेंट बता देता हूं जो एग्जाम में काफी बार आ जाते हैं। बल और हम बात कर लेते हैं कार्य, साथ में आपको कार्य का भी ध्यान रखना है। कार्य आपको पता है, कार्य का सूत्र भी कई बार आ चुका है, तो कार्य का भी में सूत्र भी आप ध्यान रखना चाहो तो रख सकते हैं। कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणा विस्थापन, बल गुणा क्या होता है, विस्थापन होता है। तो बल गुणा विस्थापन होता है आपको पता है। तो बल का तो वी में सूत्र अभी आपने निकाला था M one L one T minus two, ये होता है। और विस्थापन आपको पता है क्या होता है, एल होता है। क्या होता है, एल की घात एक और आ गई, इसका मतलब एम वन एल टू हो गया, क्या हो गया, एल टू हो गया और टी माइनस टू, ये होता है किसका, कार्य। ये कहे ऊर्जा का वी में सूत्र की बात करें तो ये होता है। तो टेक्निकल वालों के समझ में आ गया होगा, यदि आपको कार्य का कहे तब ये करना है, और यदि आपको बल का कहे तब M one L one T minus two ये, ठीक है। और जब कार्य की बात करें तो M one L two T minus two ये होगा, ऑप्शन नंबर बी वाला कार्य के लिए बात करें तो ये आपके समझ में आ गया होगा। वी में सूत्र थोड़ा बहुत आपको मूल राशियों में परिवर्तित करो और आप आराम से वी में सूत्र निकालो। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन के सामने, जो कि सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट है।
किसी ताप, किस ताप पर ध्वनि का वेग 332 मीटर पर सेकंड होता है? तो वायु में ध्वनि का वेग आपको पता है ये 332 मीटर पर सेकंड होता है। वो कितने डिग्री तापमान पर होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस पर होता है। जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है, तो आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं तेरह आपकी स्क्रीन के सामने। डेसिबल क्या है? डेसिबल आप सबको पता होगा ध्वनि तीव्रता का क्या एक मात्रक है। ध्वनि तीव्रता का मात्रक क्या होता है? डेसिबल होता है। आवृत्ति का मात्रक की बात कर लेते हैं, हर्ट्ज होता है, जिसे एस जेड से दर्शाते हैं, आप याद रख कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर चौदह आपके स्क्रीन के सामने, हीरे की चमक किसके कारण होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी ट्रेड के लिए, आपको पता होगा हीरे की चमक किसके कारण होती है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होती है। किसके कारण होते हैं? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होती है, तो आप ध्यान रखिएगा। और आपको पता होगा तारे क्यों टिमाते, आपको पता होगा, ये सब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते काफी बार एग्जाम में आ भी जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रीन के सामने, निम्न में से अदिश राशि है। अदिश का मतलब जिसके साथ दिशा न हो, केवल और केवल परिमाण और मात्रक हो, वो क्या कहलाती है? अदिश राशि कहलाती है, जिसमें दिशा का महत्व न हो। तो आपको पता है वेग में दिशा का महत्व होता है, बल में भी होता है, त्वरण में भी होता है, जबकि गति, गति का मतलब क्या होता है? चाल होता है। गति का मतलब होता है चाल, चाल एक क्या आपको पता होगा अदिश राशि है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते, अगला क्वेश्चन नंबर सोलह आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है? उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो उत्तल दर्पण का उपयोग आप सबको पता होगा, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा कहाँ किया जाता है। तो उत्तल दर्पण का यूज किया जाता है ड्राइवर की सीट के जो बगल में लगा दर्पण होता है वो कौन सा होता है, आपको पता है, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है। ड्राइवर के बगल में जो वाहनों के पीछे के दृश्य को देखने के लिए कौन सा दर्पण काम में लिया जाता है, वो होता है उत्तल। और वाहनों की हेडलाइटों में लगा दर्पण की बात करें तो वो होता है अवतल। और सौर प्लेट, सौर, सौर भट्टी होती है, सॉरी सौर भट्टी होती है, उनमें जो दर्पण लगा होता है वो कौन सा होता है? अवतल होता है। आपको ध्यान रखना, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके स्क्रीन के सामने, रेडियो एक्टिविटी का मात्रक क्या है? जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, रेडियो एक्टिविटी का मात्रक क्या है। तो आपको दिखाई दे रहा है, बहुत ही ऑप्शन देख के भी आप कर लोगे, क्योंकि ये तो आपको पता है किसका मात्रक है, ये अभी बता रहा था किसका, जल्दी से बताएगा। आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज होता है, हर्ट्ज लिख रखा है, थोड़ा सा यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। और आपको बता क्यूरी होता है ना, वो रेडियो एक्टिविटी का मात्र, एक्टिविटी का मात्रक है, आप याद रखिएगा, रेडियो सक्रियता हिंदी में कहे तो। और वाट आपको पता है शक्ति का मात्रक होता है, वोल्ट आपको पता है विभव या कहीं विभवांतर का मात्रक होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, इसका ऑप्शन नंबर आपका जो बी बता रहे हैं ना, बिल्कुल उनका सही जवाब है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर अठारह आपकी स्क्रीन के सामने, वायु दाब समुद्र सतह पर कितना होता है? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी सारे विद्यार्थी इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं आज आपका कंफ्यूज भी दूर कर देता हूं। आपको पता होगा ऑप्शन नंबर कौन सा करोगे, जल्दी से बताएगा। ऑप्शन नंबर जो ये बता रहे हैं ना, बिल्कुल उनका उत्तर सही, ध्यान से पढ़िएगा। यदि आपको सेंटीमीटर में लिखा हो तो छिहत्तर सेंटीमीटर ऑफ एस जी, कितना छिहत्तर सेंटीमीटर पारे का जो ऊंचाई हम कह सकते हैं, एच जी। एच जी का मतलब होता है पारा। अब बात कर लेते हैं, यदि आप एम एम में लिखो तो आपको पता होगा एक सेंटीमीटर में कितना एम एम होता है, एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होता है, दस मिलीमीटर होता है, यानी दस एम एम होता है। इसका मतलब एम एम में लिखो तब होगा सात सौ साठ एम एम, क्या होगा, एम एम ऑफ एच जी। दोनों याद रखिएगा, एग्जाम में कोई जरूरी नहीं है, कोई सा भी दे सकता है। आपको सेंटीमीटर के रूप में दे तब होगा छिहत्तर सेंटीमीटर ऑफ एच जी, और एम एम के रूप में दे, मिलीमीटर के रूप में दे तब होगा सात सौ साठ एम एम ऑफ एच जी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ऑप्शन देख के गलती मत कर देना। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस आप उन्नीस आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। प्रक्षेप्य पथ के उच्चतम बिंदु पर वेग व त्वरण के बीच का कोण कितना होता है? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। आप सबको पता होगा जब कोई प्रक्षेप्य होता है वो यदि हम प्रक्षेप्य पथ पर गति करता है तो आपको पता है इस तरह से गति करता है। मान लेते हैं यहां से फेंका जाता है वापिस इस तरह आता है, तो आपको पता है ये मान लेते हैं हम क्या एक मतलब पत्थर है, मान लो पत्थर को हमने फेंका तो आपको पता है इस तरह ऊपर जाएगा, उच्चतम बिंदु यहां होगा। तो आपको पता है उच्चतम बिंदु पर आपको कहा है वेग और त्वरण। उच्चतम बिंदु पर वेग की बात करें तो स्पर्श रेखीय के रूप में बात कर लेते हैं, तो आपको पता होगा इस, इस प्रक्षेप्य का वेग इस दिशा में होगा। और आपको पता है त्वरण, त्वरण की बात करें तो जो गुरुत्वीय त्वरण लगता है वो आपको पता है पृथ्वी के सतह की तरफ लगता है। इसका मतलब दोनों के बीच का कोण कितने डिग्री का हो गया है, नब्बे डिग्री का हो गया है। तो ये एक फिजिक्स का क्वेश्चन है, बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है। तो उच्चतम बिंदु पर बात करें तो प्रक्षेप्य के जो वेग होता है वो, वो और बात कर लेते हैं जो त्वरण होता है वो एक दूसरे के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और आपको एक क्वेश्चन मैं इंपॉर्टेंट और बता देता हूं, आपको पता होगा प्रक्षेप्य के लिए अधिकतम ऊंचाई का सूत्र क्या होता है, जो हम बात कर लेते हैं, आपको पता है फिजिक्स में ये फॉर्मूला आप याद रख सकते हैं। क्या होता है, U square, U square, U का मतलब है प्रारंभिक वेग, यू का मतलब प्रारंभिक वेग होता है आपको पता है, और वी का मतलब आपको पता है अंतिम वेग होता है। तो U square sine square theta क्या होता है, U square sine square theta बटे, ये आपके टेक्निकल वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान रखिएगा। बटे क्या होता है, U square sine square theta बटे टू जी होता है। यह तो होता है अधिकतम ऊंचाई का सूत्र। और आपको पता है ऊंचाई क्या ज्ञात करने के लिए आप आपको परास निकालना, परास का मतलब होता है ये, ये निकालना, इसका आर से दर्शाते हैं, आर बराबर क्या होता है, ये भी आप अधिकतम परास की बात करें तो वो होता है U square sine two theta. क्या होता है, U square sine two theta. याद रखिएगा ये सूत्र टेक्निकल वालों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। साइन टू थीटा बटे जी होता है, ये सूत्र आप नोट कर सकते हैं यदि टेक्निकल वाला विद्यार्थी है तो, बेहद इंपॉर्टेंट। अब आप बात कर लेते हैं, आपको पता होगा कई बार क्वेश्चन आपको थोड़ा सा घुमा देता है और कह देता है यदि हम कितने डिग्री पे प्रक्षेप जो हम बात कर लेते हैं पत्थर होता है उसको फेंके ताकि वो अधिकतम परास तय करें। अधिकतम परास का मतलब अधिकतम दूरी तय करें। तो आपको पता होगा 45 डिग्री पे हम जब फेंकते हैं कोई पत्थर को तो वो ज्यादा दूरी तक जाता है। और अब एक क्वेश्चन ऐसे बनता है, अधिकतम ऊंचाई प्राप्त करने के लिए किसी प्रक्षेपक को कितने डिग्री के कोण पे फेंकना चाहिए, तो वो 90 डिग्री के कोण पे फेंकना चाहिए, क्योंकि आपको पता है सीधी दूरी तय करेगा तो गुरुत्वीय त्वरण का प्रभाव है वो थोड़ा कम पड़ेगा। आपको पता है तिरछे की तुलना में सीधा फेंकेंगे तो ज्यादा ऊंचाई तक जाएगा। तो आप दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। अधिकतम ऊंचाई के लिए कहे तब आपको नब्बे डिग्री पे फेंकना चाहिए, और यदि हम कहें अधिकतम परास के लिए तब आपको 45 डिग्री करना है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है, तो आपको समझ में आ गया होगा। टेक्निकल वाले विद्यार्थियों के लिए, जीडी वालों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। यहाँ सूत्र में भी आपको दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा सा मैं समझाना चाहूंगा। एच बराबर क्या होता है, U square, U square sine क्या, साइन स्क्वायर थीटा बट्टे क्या, अभी मैं सूत्र बता रहा था, नोट कर लो एक बार दोबारा। आर का मतलब परास की बात कर रहा था, अधिकतम परास की बात कर लेते, u square sine two theta. ध्यान दो यहाँ सूत्र में आप ध्यान दोगे तो पता चल जाएगा। आपको पता है बट्टे जी, आपको पता है थीटा की वैल्यू आपको पता है जब 90 पे अधिकतम होता है तो आपको पता है ऊंचाई क्या आएगी, 90 पे अधिकतम आएगी। और यदि हम बात करें क्षितिज परास की बात करें तो आपको पता है यहाँ 90 आना चाहिए, इसका मतलब टू थीटा बराबर आपको कितना 90 लेना है, टू थीटा बराबर 90 लेना है, इसका मतलब थीटा बराबर कितना होना चाहिए आपको पता है 45 डिग्री। तो परास की बात करें अधिकतम तब आपको 45 डिग्री करें, और अधिकतम ऊंचाई की बात करें प्राप्त करने के लिए तब आपको करना है 90 डिग्री। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर आपके सामने लेते हैं 20 आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। गुरुत्वाकर्षण नियतांक जो जी होता है, कैपिटल जी की बात कर रहा हूं मैं, स्मॉल जी का मान तो आप सबको पता होगा कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। ये तो स्मॉल जी का मान होता है, आप सबको पता होगा। लेकिन मैं बात कर रहा हूं कैपिटल जी का मान कितना होता है। चलिए मैं बताना चाहूंगा आपको, यानी जो गुरुत्वीय नियतांक कैपिटल जी होता है, यानी बड़े वाला जी होता है, उसका मान आप सबको पता होगा। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे हैं, डी बता रहे हैं छह पॉइंट छह सात तीन। आगे बात कर लेते हैं दस की घात माइनस ग्यारह। मात्रक की बात करें तो क्या होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर। आगे बात कर लेते हैं केजी की घात माइनस दो। ये होता है किसका, गुरुत्वीय नियतांक का मान। मात्रक आप मात्रक भी साथ याद रखिएगा, क्योंकि कई बार मात्रक भी पूछ सकता है। गुरुत्वीय नियतांक का मात्रक क्या होता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। और बात कर लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं एक पॉइंट छह इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस, ये किसका मान है आपको पता होगा। एक हम बात कर लेते हैं एक इलेक्ट्रॉन, यानी हम बात कर लेते हैं जो इलेक्ट्रॉन में आवेश होता है वो कितना होता है आपको पता होगा, एक पॉइंट छह इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस कुलोम होता है। ये आपको पता होगा। कुलोम में देखिए तो ये एक इलेक्ट्रॉन में आवेश कितना होता है वो इसका मान है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, आपको पता है ये किसका मान है, छह पॉइंट जीरो दो दो इंटू दस की घात तेईस, ये किसका मान है आपको पता होगा। जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है।
और नौ पॉइंट एक एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस के जी, ये तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है वो होता है। ये जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं आप सारे याद रखिएगा। और ये बात करें तो आपको पता होगा अवोगाद्रो संख्या का मान है छह पॉइंट जीरो दो दो इंटू दस की पावर तेईस। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने लेते हैं इक्कीस। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। एसआई पद्धति में विद्युत धारिता का मात्रक क्या है? तो विद्युत धारिता का मात्रक आप सबको पता होगा क्या होता है। विद्युत धारिता की बात करें तो जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे हैं, बी बता रहे फेरेड, बिल्कुल उनका जवाब सही है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। वोल्ट अभी बता रहा था, जो विद्युत विभव या कहीं विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। एम्पियर की बात कर लेते हैं, काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, नोट कर लीजिएगा। विद्युत धारा का मात्रक काफी बार एग्जाम में आ चुका है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। न्यूटन की बात कर लेते हैं तो बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। और कार्य या ऊर्जा का मात्रक जूल होता है, ये इंपॉर्टेंट है, जो भी याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बाईस आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। क्वेश्चन आपका क्या दे रखा है, विद्युत हीटर में जिस पदार्थ का उपयोग किया जाता है वह है। तो विद्युत हीटर में आप सभी को पता होगा किसका उपयोग किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं नाइक्रोम, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अब यहाँ से और भी क्वेश्चन बनते हैं, आपका पता होगा। बल्ब का तंतु होता है वो किसका बना होता है, बल्ब का तंतु की बात करें काफी बार एग्जाम में आ चुका है। तो बल्ब का तंतु या कहे बल्ब का फिलामेंट होता है, तंतु होता है, हिंदी में कहे तो तंतु, तो वो आपको पता होगा किसका बना होता है, आपका टंगस्टन का बना होता है। और बात कर लेते हैं बल्ब के अंदर अक्रिय गैस आर्गन भरी जाती है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर तेईस आपकी स्क्रीन के सामने, श्वेत प्रकाश के प्रिज्म से होकर गुजरने पर सबसे अधिक विचलन किसका होता है? सबसे अधिक विचलन की बात करें तो विचलन आप सबको पता होगा, जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, सी बता रहे, बैंगनी रंग, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। बैंगनी रंग का सर्वाधिक विचलन होता है, आप ध्यान रखिएगा। विचलन का मतलब होता है प्रक्षेपित हो जाना या कहीं मुड़ जाना। सर्वाधिक कौन सी किरण किरण मुड़ती है, बैंगनी रंग की किरण सर्वाधिक मुड़ती है। और ध्यान रखना लाल रंग की किरण होती है सबसे कम मुड़ती है, इसीलिए जो खतरे का चिन्ह होता है वो लाल, खतरे का निशान होता है वो लाल रंग का बना होता है, क्योंकि उसका हम बात कर लेते हैं, हम यहाँ दिखाई दे रहा है आपको विचलन कम होता है। और यदि हम बात करें तरंग दैर्ध्य होता है वो लाल रंग का सर्वाधिक होता है, ध्यान रखिएगा तरंग दैर्ध्य लाल रंग का सर्वाधिक होता है और बैंगनी का कम होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर चौबीस आपके स्क्रीन के सामने है, आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है? आप सबको पता होगा जब नेत्र दान किया जाता है उस वक्त आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है। जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। तो जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे कॉर्निया, बिल्कुल उनका उत्तर सही। अब काफी बार क्वेश्चन ऐसे आ जाता है मानव नेत्र में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, तो प्रतिबिंब की बात करें तब आपको रेटिना करना है, और कौन सा भाग दान दिया जाता है तो आपको पता होगा कॉर्निया वाला भाग क्या किया जाता है, दान दिया जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपके स्क्रीन के सामने, फोटोन की ऊर्जा होती है, फोटोन की ऊर्जा कितनी होती है जल्दी से बताइएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। यहाँ भी नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, न्यू है, थोड़ा टाइप मिस्टेक हो सकता है। तो आपको पता होगा फोटोन की ऊर्जा क्या होती है। चलिए मैं एक बार बताने की कोशिश करता हूँ। आपने देखा होगा ई बराबर क्या होता है, एस सी बट्टे लेमडा होता है, एस सी बट्टे लेमडा होता है। यह आपने देखा होगा किसका मान होता है, यह ऊर्जा का, फोटोन की ऊर्जा का होता है। और सी आपको पता होगा न्यू बराबर क्या होता है, न्यू बराबर होता है सी बट्टे लेमडा। न्यू मतलब आवृत्ति, आवृत्ति का मान होता है सी बट्टे लेमडा। इसका मतलब इस सी बट्टे लेमडा का मान कितना हो गया, यानी लेमडा का मान हो गया एच तो अपनी जगह है जो प्लांक नियतांक कहते हैं, एच को क्या कहते हैं, प्लांक नियतांक कहते हैं। और सी बट्टे लेमडा का मतलब हो गया न्यू। इसका मतलब फोटोन की ऊर्जा होती है वो एच न्यू होती है। आपने देखा होगा फॉर्मूला भी डायरेक्ट कई जगह देखा होगा, फोटोन की ऊर्जा क्या होती है, एच न्यू होती है। या सी की बात कर लेते हैं तो मैंने ये भी बता रखा है सी क्या है, यहाँ सी प्रकाश का वेग है, सी क्या है, प्रकाश का वेग है। तो आप ध्यान रखिएगा, आपको इस तरह का क्वेश्चन आ जाए फोटोन की ऊर्जा क्या होती है तो आपको याद रखना है ई बराबर एच न्यू होता है। न्यू है ये, वी नहीं है, न्यू। न्यू का मतलब क्या होता है, आवृत्ति होता है। एक सूत्र ये भी याद रखिएगा, ई बराबर आपको पता है एस तो अपनी जगह न्यू बराबर क्या होता है, सी बटे लेमडा होता है। तो इसका मतलब एस सी लेमडा ये भी हो सकता है, दोनों में से कौन सा सूत्र आपके दे रखा है देख लीजिएगा। जो ऑप्शन नंबर ए बोल रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है, दिखाई दे रहा होगा एस नहीं होता है। अब बात कर लेते हैं सी का मतलब क्या होता है। सी का मतलब होता है प्रकाश का वेग। जैसा कि आपको पता है प्रकाश का वेग कितना होता है, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। आपको पता होगा जल्दी से प्रकाश के वेग सी का मान आपको कमेंट करके बताना है। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाएंगे ताकि हम भी जान पाए किन किन विद्यार्थियों के ध्यान में रहता है। और एक ध्यान रखिएगा जो प्लांक नियतांक है, प्लांक नियतांक एच का मान भी आपको याद रखना है। जो टेक्निकल का विद्यार्थी है तो आप सबको बताओ कितना होता है, छह पॉइंट छह दो इंटू दस की पावर माइनस कितना होता है, दस की पावर माइनस चौंतीस। और आगे बात कर लेते हैं जूल सेकंड होता है, कितना होता है, जूल सेकंड होता है। ये मान आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम में आ सकता है डायरेक्ट, यानी प्लांक नियतांक एच का मान कितना होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। अब आपका रसायन विज्ञान शुरू हो गया, टेक्निकल विद्यार्थी है, खंड छह में बात करें रसायन विज्ञान की, आपको पता है दस क्वेश्चन इंक्लूड करेंगे। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, पुताई में काम आने वाले चूने का सूत्र क्या है। पुताई में काम आने वाले चूने का सूत्र आप सबको पता होगा कैल्शियम कार्बोनेट होता है। आपको पता होगा जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, बी बता रहे, बिल्कुल उनको उत्तर सही है। बिना बुझे हुए चूने का सूत्र क्या होता है, सी ए ओ होता है, यानी कैल्शियम ऑक्साइड होता है। और बुझे हुए चूने का सूत्र होता है सी ए ओ एच की होल ट्वाइस होता है। बुझे हुए चूने का सूत्र क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, जिसे बुझा हुआ चूना कहते हैं। बुझे हुए चूने की बात करें तो ये होता है, और बिना बुझा चूने की बात करें तब सी ए ओ होता है। और पुताई में काम लेने वाले चूने यानी जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है जिसे हम मतलब सफेदी करते हैं या पुताई, मतलब ये आपको ध्यान रखना। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप सारे नोट करते रहिएगा साथ साथ। अगला क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपके स्क्रीन के सामने, अग्निशामक के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो ये तो आप सबको पता ही होगा। आग बुझाने वाली गैस की बात कर लेते हैं तो वो कौन सी होती है, जल्दी से बताने की कोशिश करेगा। सीओ टू होती है। आग बुझाने वाली गैस किसी होती है? सीओ टू होती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। कार्बन डाइऑक्साइड जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसे शुष्क बर्फ भी कहते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड सर्वाधिक विषैली गैस होती है जिसका सूत्र होता है सीओ। ऑक्सीजन आपको पता होगा आग जलाने में सहायता करती है। नाइट्रोजन होती है वो आपको पता होगा चिप्स की जो थैलियां होती है उसमें क्या भरी जाती है, नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं अट्ठाईस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन ऐसा परिवर्तन होता है जिसमें रासायनिक अभिक्रिया होती है, यानी पदार्थ का जो केवल भौतिक परिवर्तन ही नहीं होता बल्कि उसके रासायनिक संगठन भी बदल जाते हैं। तो आपको पता होगा, जब बात कर लेते हैं यानी रासायनिक परिवर्तन होने के बाद हम वापस उसी वस्तु में हम नहीं ला सकते, मेन प्रॉब्लम ये होती है। अब बात कर लेते हैं, आपको पता है बर्फ पिघलेगी, बर्फ पिघलेगी तो आपको पता है वापस उसको पानी बनाया जा सकता है। बर्फ जब पिघल गई तो पानी बना, पानी से वापस क्या बनाया जा सकता है, बर्फ बनाया जा सकता है। इसका मतलब केवल और केवल उसका भौतिक परिवर्तन हुआ है, तो ये तो क्या है, भौतिक परिवर्तन है। कोयले का जलना, अब आपको दिखाई दे रहा है जब कोयला जल के राख हो जाता है तो आपको पता है राख से वापस कोयला नहीं बनाया जा सकता, इसका मतलब ये क्या है, आपका रासायनिक परिवर्तन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कांच का टूटना, तो कांच टूटता है तो आपको पता है कांच का पदार्थ तो परिवर्तित नहीं होता ना, आपको पता है कांच का कांच ही रहता है, इसका मतलब ये भी क्या है, भौतिक। जल का वाष्पीकरण, जल वाष्प बनता है तो आपको पता है उसकी केवल भौतिक परिवर्तन होता है, रासायनिक परिवर्तन नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर जो बी बता रहे हैं, कोयले का जलना या कहे दूध का दही में बदलना, ये क्या होती है, रासायनिक परिवर्तन होता है, आपको ध्यान रखना चाहिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस आपके स्क्रीन के सामने, भारी जल सामान्यतः बनता है। भारी जल की बात कर लेते हैं, आपको पता होगा हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं, तीन समस्थानिक होते हैं। तो जो भारी वाला होता है यानी डी होता है ना समस्थानिक, आपको पता होगा डाइटियम, उसके द्वारा थोड़ा सा गले में मिस्टेक हो, क्योंकि थोड़ी लंबी क्लास हो रही है तो कोई प्रॉब्लम हो तो बता देना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो आपको पता होगा भारी हाइड्रोजन, जो हाइड्रोजन का भारी वाला समस्थानिक होता है ना, उसके कारण ही क्या बनता है, भारी जल बनता है, जिसका भारी जल के फॉर्मूले की बात कर लेते हैं डी टू ओ होता है। ध्यान रखिएगा, काफी बार एग्जाम में आ जाता है, भारी जल का सूत्र क्या होता है, डी टू ओ, और साधारण जल का सूत्र होता है एच टू ओ। और शुद्ध जल की बात करें तो वर्षा का जल शुद्ध माना जाता है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर तीस आपके स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयोजकता होती है। पहले बात तो ये दिमाग में आना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन आपके आया है फेरिक ऑक्साइड का।
तो फेरिक ऑक्साइड का आपको सूत्र मालूम होना चाहिए, क्या होता है? F E F E two O three होता है, टू ओ थ्री ये होता है फेरिक ऑक्साइड का सूत्र। अब आप बता दोगे यहाँ लोहे की संयोजकता कितनी है, आपको पता है जब कोई भी सूत्र बनाते हैं तो आपको पता है इस तरह रखते हैं, एफ ई यहाँ लिखा ओ, और आपको पता है नीचे लिखी जाती है उसकी संयोजकता, एफ ई की संयोजकता आपको पता है यहाँ तीन काम में लेगी है और ऑक्सीजन की आपको पता है दो होती है, तो इस तरह वज्र गुणा करते हैं तभी तो आपका सूत्र बना F E F E two O three. इसका मतलब संयोजकता जो नीचे लिखी है वो उसकी उल्टी होगी ना, इसका मतलब लोहे की संयोजकता कितनी होगी, लोहे की संयोजकता तीन होगी और ऑक्सीजन की दो होगी। तो आपको कहा है लोहे की संयोजकता, आपको पता है लोहे की संयोजकता हमेशा प्लस में होगी, तो प्लस तीन वाला कौन सा है देख लीजिएगा, जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और ऑक्सीजन की कहता संयोजकता तब माइनस दो करते, ऑक्सीजन की संयोजकता की बात करता तब यहाँ माइनस दो करते, ध्यान रखिएगा। तो सूत्र भी याद होना चाहिए, पहली बात तो सूत्र भी आपके आ सकता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर इकतीस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, निम्न में से कौन सा रासायनिक मिश्रण की संभावित इकाई। ये क्वेश्चन डायरेक्ट इस तरह का क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। तो रासायनिक मिश्रण, रासायनिक मिश्रण आपको मतलब पता है परमाणु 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 मिलकर क्या बनाते हैं, अणु बनाते हैं। तो आपको पता चल गया होगा संभावित इकाई क्या होगी, अणु बनेगा। परमाणु परमाणु मिलकर जो मिश्रण बनेगा वो क्या बनेगा, अणु बनेगा। तो इसका यानी आपको पता ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर जो डी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपके स्क्रीन के सामने, अम्ल और क्षार मिलकर क्या बनाते हैं। पहले बात तो यदि क्लास अच्छी लग रही है तो सभी विद्यार्थी दिल से लाइक कर दीजिएगा। आज का पेपर आपको बड़ा ही शानदार लग रहा होगा, क्योंकि टेक्निकल वालों का मैं पेपर करवा रहा हूँ, तो जीडी वालों को भी जो बढ़िया तैयारी करके उनको आनंद आ रहा होगा, क्योंकि थोड़े क्वेश्चन आपको लॉजिकली देखने को मिल रहे होंगे, क्योंकि आपको टेक्निकल की तैयारी कोई नहीं करा पाएगा यूट्यूब पे, आपको पता है, क्योंकि मैं करवा सकता हूँ, मेरे पास ये योग्यता है कि मैं टेक्निकल की तैयारी आपको आसानी से करवा सकता हूँ, फिजिक्स केमिस्ट्री सारे पढ़ा सकता हूँ। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि मुझे थोड़ा समय का अभाव या कहीं इतना टाइम नहीं मिल पाता है, घर पे है तो घर पे आपको पता है आवाज़ भी होती है इधर उधर, तो वीडियो मतलब लाइव करने में भी ध्यान से करना पड़ता है, इसीलिए सोच आप देखते हो कि काफ़ी बार क्लास से भी डिस्टर्ब हो रही है, तो आप ध्यान से रखिएगा। ऐसा आपको ईमानदारी से फ्री पढ़ाने वाला चैनल आपको कहीं नहीं मिलेगा, कहीं छोड़ के जाने की जरूरत नहीं है। काफ़ी सारे वीडियो मैंने डाल रखे हैं, देखते रहिएगा, आनंद लेते रहिएगा और अपने हमारा भी सपोर्ट बनाते रहिएगा। चलिए बात कर लेते हैं अम्ल और क्षार। अम्ल और क्षार मिलकर क्या बनते हैं आपको पता होगा, लवण बनता है। क्या बनता है, जो ऑप्शन नंबर पहले बात तो कर लेते हैं, लवण ही नहीं बनता है और भी बनता है कुछ। चलिए एक उदाहरण लेता हूं, अम्ल का मैं उदाहरण लेता हूं एच सी एल। क्या लेता हूं, अम्ल का उदाहरण मैंने ले लिया H C L. H C L hydrochloric अम्ल बोलते हैं जिसे, और क्षार का मैं उदाहरण ले लेता हूं। चलिए आप बताओ क्या लूं, एन ए ओ एच, जिसे हम सामान्य भाषा में कास्टिक सोडा कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, कास्टिक सोडा। तो ध्यान रखिएगा एन ए ओ एच को क्या कहते हैं, कास्टिक सोडा कहते हैं। जब यह अभिक्रिया बंद करते हैं तो आपको पता होगा एन ए सी एल बनता है, जिसे हम कहते हैं साधारण नमक। क्या कहते हैं, साधारण नमक कहते हैं। प्लस में बात कर लेते हैं, आपको पता होगा एच टू ओ।
यानी जल बनता है, जिसे हम कहते हैं सामान्य जल या कहे साधारण जल का सूत्र क्या होता है, तो आपका होता है एच टू ओ। तो यहाँ बना क्या बना आपने देखा, लवण बना, नमक बना यानी लवण बना, और साथ में क्या बना, जल बना यानी पानी बना या कहे वाटर बना। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट होगा, जल भी बनता है लवण भी बनता है, यानी दोनों बनते हैं। ऑप्शन नंबर जो सी बता रहे बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। रासायनिक रासायनिक समीकरण में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। तो आपको पता होगा रासायनिक समीकरण में भाग लेने वाले पदार्थों की बात कर लेते हैं। आपको पता होगा रासायनिक समीकरण इस तरह से होती है, जैसे मान लेते हैं एक्स प्लस वाई मिलके क्या बनाते हैं, मैं मान लेता हूँ डब्ल्यू प्लस जेड बनता है, यह मान लेते हैं एक रासायनिक समीकरण है। तो आपको पता होगा जो भाग लेने वाले पदार्थ होते हैं वो क्या कहलाते हैं, अभिकारक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, अभिकारक कहलाते हैं। तो यही आपको कहा है कि भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं, इधर जो हम बात कर लेते हैं लेफ्ट साइड में होते हैं वो क्या कहलाते हैं, अभिकारक या कहे अभिकर्मक कहलाते हैं। अभिकारक कह दो या अभिकर्मक कह दो, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या राइट होगा, ए राइट होगा। और यदि बात करें रासायनिक समीकरण में भाग लेने के बाद क्या बनता है, आपका बनता है उत्पाद। क्या बनता है, इसका बनेगा उत्पाद। तो ये भी ध्यान रखिएगा जो बाद में प्राप्त होता है वो क्या कहलाता है, उत्पाद कहलाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आप आराम से इसको कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चौंतीस आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। सोडियम बाइकार्बोनेट का व्यावसायिक नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट का मतलब हुआ N A H C O three. Sodium bicarbonate कह दो या कह दो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो ये सूत्र आपको पता है किसका होता है। जो बात कर लेते हैं जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। जो खाने का सोडा होता है उसका सूत्र क्या होता है, आप सबको पता होगा। खाने के सोडे की बात कर लेते हैं उसका सूत्र होता है सोडियम बाइकार्बोनेट या कहे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। खाने का सोडा या कहे बेकिंग सोडा। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, ए बता रहे, बिल्कुल उसका जवाब सही है। आराम से आप इस तरह का क्वेश्चन कर पाओगे यदि थोड़ा सा भी आपके समझ में आ गया। चलिए दोस्तों आगे बढ़े और धावन सोडे का सूत्र भी मैं बताना चाहूंगा, N A two C O three होता है। N A two C O three होता है, यानी सोडियम कार्बोनेट होता है। यह होता है धोने के सोडे या कहे जो सफाई का सोडा काम में लिया जाता है उसका सूत्र होता है। और कास्टिक सोडे का मैं अभी सूत्र बता रहा था क्या होता है, एन ए ओ एच होता है, सोडियम हाइड्रोजन, या आपको पता होगा सोडियम हाइड्रोक्साइड, यानी हम बात करें कास्टिक सोडे का सूत्र होता है। और बात कर लेते हैं साधारण नमक का सूत्र एन ए सी एल होता है, जिसे सोडियम क्लोराइड कहते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपके स्क्रीन के सामने, जल के शुद्धिकरण में किसका उपयोग किया जाता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में आ भी चुका है। तो जल के शुद्धिकरण में जो रासायनिक विधि है उसका यूज किया जाता है। आपको पता होगा जल में क्या प्रवाहित की जाती है, क्लोरीन गैस प्रवाहित की जाती है। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका जवाब सही है। तो आपको याद रखना है जल का जो रासायनिक विधि होती है जिसके द्वारा हम शुद्ध करते हैं उसमें क्लोरीन गैस प्रवाहित की जाती है। चलिए दोस्तों अगला सेक्शन आपका भाग बात कर लेते हैं, द आपका है, इसमें हम मैथमेटिक्स के पंद्रह क्वेश्चन करने वाले हैं। अभी हमने रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री, फिजिक्स और जीके के क्वेश्चन कवर किए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। आपको दे रखा है चार की घात ग्यारह, सात की घात पांच और ग्यारह की घात कितनी है, तीन है क्या, ग्यारह की घात कितनी है, तीन है। तो इनका आपको बताना है हल करके कि इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए। चार को पहले आप दो गुणा दो लिख सकते हैं, चार को आप दो गुणा दो, क्योंकि अभाज्य संख्या के रूप में तोड़ना है, ऊपर घात कितनी है ग्यारह। आगे लिख लेते हैं सात की घात कितनी पांच और ग्यारह की घात कितनी तीन। अब बात कर लेते हैं दो अंदर दो बार है, इसको ग्यारह बार लिखना है, इसका मतलब कुल मिला के दो कितनी बार लिखेंगे, बाईस बार लिखेंगे। कितनी बार, बाईस बार। और सात कितनी बार आएगा, पांच बार आएगा। और ग्यारह कितनी बार, तीन बार। इसका मतलब कुल मिला के अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, आप जोड़ के देखो बाईस और पांच कितना, सत्ताईस और तीन तीस। कुल मिला के अभाज्य गुणनखंड की बात कर लेते हैं आपका होगा तीस। जो ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं सैंतीस आपके स्क्रीन के सामने। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। एक समकोण त्रिभुज क्या दे रखा है, एक समकोण त्रिभुज जिसका आधार आठ सेंटीमीटर तथा तथा दस सेंटीमीटर क्या है, यहां थोड़ा लिख लीजिएगा, आधार आठ सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर आप लिख लो क्या है, जल्दी से लिख लीजिएगा। यहाँ क्या है, यहाँ थोड़ा सही कर लो, कर्ण, कर्ण दस सेंटीमीटर, ठीक है ना, कर्ण है ये दस सेंटीमीटर क्या है, कर्ण है। तो पहले आपको लंब निकालना पड़ेगा, क्या निकालना पड़ेगा, लंब निकालना पड़ेगा। लंब आप निकालोगे तो आपको पता है दस का स्क्वायर माइनस आठ का स्क्वायर, तो आपको पता है सौ माइनस कितना, चौसठ यानी छत्तीस आएगा। छत्तीस का मतलब लंब कितना आएगा, लंब आपका आएगा छह। इसका मतलब लंब आधार और सब कुछ आपके पास है, आपको क्या निकालना है, पहले बात कर लेते हैं क्षेत्रफल। क्षेत्रफल आपको पता होगा क्या होता है, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई होता है। क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई होता है। तो इसका मतलब एक बटा दो आधार कितना है, आधार आपका दे रखा आठ और ऊंचाई हमने लंब अभी निकाला वही ऊंचाई गुणा छह लिखेंगे। तो आप हल कर लो जल्दी से, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। तीन और आठ तेरी कितना हो गया चौबीस, तो आपका कितना आएगा, क्षेत्रफल ही पूछा है क्या, क्षेत्रफल बताओ, तो क्षेत्रफल आपका कितना आएगा, चौबीस आएगा। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे हैं, सी बता रहे हैं, बिल्कुल उनका जवाब सही है। तो इसका जवाब आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। आराम से कर लोगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी दे दिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने लेते हैं। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। क्या दे रखा है, एक धनराशि साधारण ब्याज से चौबीस वर्षों में चौगुनी हो जाती है तो ब्याज की वार्षिक दर क्या है। जल्दी से जवाब देने की कोशिश करेगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं।
तो आपको दिखाई दे रहा है क्या दे रखा है, समय कितना दिया है, टाइम आपको कितना दिया है, चौबीस वर्ष, और कितनी गुणी हो रही है, हमने मूलधन कितना माना, प्रिंसिपल हमने कितना माना, मूलधन हम बात कर लेते कितना माना है, आपने माना सौ, और फिर क्या कह रखा है, मिश्रधन कितना हो जाएगा, अगले ने लिखा है चार गुणा, इसका मतलब चार सौ, तो ब्याज कितना होगा, ब्याज कितना होगा आपको पता है तीन सौ रुपए, कितना तीन सौ ही होगा ना, बिल्कुल। अब बात कर लेते हैं आपको क्या निकालना है, ब्याज की दर बतानी है। दर बराबर क्या होता है, ब्याज गुणा सौ, इसका मतलब तीन सौ गुणा सौ बटे मूलधन गुणा मूलधन कितना है आपका सौ माना, और बटे में गुणा में क्या लिखेंगे, गुणा में लिखेंगे मूलधन। आपको पता है दर तो यहां आ गया, मूलधन आ गया, और बाकी क्या रह गया, समय रह गया क्या, चौबीस, ये लिख दिया। अब आप आराम से कर सकते हो, जल्दी से काट पीट करके हल कर लो। सौ से सौ कट गया, आपको पता है पहले काट देते हैं, किससे काटते हैं, छह से, कितनी बार कटा, चार बार, और ये छह से कितनी बार कटा, पचास बार। दो से काट दो पच्चीस बार, और नीचे वाला दो बार, पच्चीस बटे दो का मतलब होता है साढ़े बारह, या कहीं बारह सही एक बटे दो, यानी आपका ऑप्शन नंबर बारह पॉइंट पांच जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर उनचालीस आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। क्वेश्चन आपका क्या दे रखा है, जीरो पॉइंट पांच प्लस दो पॉइंट पांच गुणा दो बराबर क्या होगा। जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। आपको पता है पहले क्या हल करेंगे, गुणा हल करेंगे, तो आपको पता है ये तो जीरो पॉइंट पांच अपनी जगह है, प्लस में बात कर लेते दो पॉइंट पांच को हम बात कर लेते गुणा दो से, तो आपका कितना आएगा पांच, और पांच पॉइंट पांच आपका जवाब आ गया। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, बी बता रहे हैं, उनका जवाब सही है। काफी सारे विद्यार्थियों ने जवाब भी दे दिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चालीस आपके स्क्रीन के सामने है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, टेन थीटा बराबर आपको कितना दिया, टेन थीटा बराबर आपको दे दिया तीन बट चार बटे तीन, कितना दिया, चार बटे तीन दिया। आपको क्या निकालना है, थोड़ा मैं लिख देता हूं एक बार, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा सही तरीके से। तीन साइन थीटा क्या दे रखा है, तीन साइन थीटा प्लस दो कोस थीटा, क्या दिया है, दो कोस थीटा। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में थोड़ा दोबारा लिख देता हूं। बट्टे में क्या है, थ्री साइन थीटा, बट्टे में क्या है, three sine theta minus two cos theta. ये आपको क्वेश्चन दे रखा है, इसका मान आपको निकालना है। चलिए हम बात कर लेते हैं। आपको पता है टेन की वैल्यू क्या होती है, सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए। टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बट्टे कोस थीटा होता है। क्या होता है, साइन थीटा बट्टे कोस थीटा होता है। मैं थोड़ा सही नहीं लिख पा रहा हूं, आप आराम से समझ जाओगे। तो आपको पता है कोस का भाग देना पड़ेगा, कोस का भाग देना पड़ेगा। जल्दी से सभी विद्यार्थी भाग दीजिएगा। तो ऊपर अंश व हर में कोस का भाग देते हैं, तो कोस का भाग देने पे यहाँ क्या आएगा, थ्री टेन थीटा आ जाएगा, क्योंकि साइन बटे कोस क्या होगा, टेन थीटा प्लस यहाँ दो कोस में कोस का भाग दिया, कोस से कोस क्या हो गया, कट गया।
आगे यहाँ बात कर लेते हैं तीन, साइन में कोस का भाग दिया क्या है, tan theta, tan theta minus two, cos में कोस का भाग दिया कट गया, तो आपको पता है थ्री टेन थीटा ऊपर भी है प्लस दो है नीचे माइनस दो, इतना आपको दिखाई दे रहा होगा। तो आपको पता है टेन थीटा का मान चार बट्टे तीन है, तीन से तीन कटेगा तो चार प्लस दो, यहाँ देख लीजिएगा चार प्लस दो और चार माइनस दो, आपका जवाब कितना आएगा, ऊपर बच्चा दो, दो बट एक मिनट ऊपर कितना है, ऊपर है छह, छह बट्टे दो का मतलब कितना आएगी आपकी वैल्यू आएगी तीन, तीन पॉइंट जीरो। जो ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं इकचालीस आपके स्क्रीन के सामने, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। बारह सोलह व तीस का क्या निकालना आपको, एलसीएम निकालना है। बारह बारह कितना है, बारह सोलह और तीस का आपको क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। तो आपको पता है ये हमने लिखा बारह और ये लिखा सोलह और ये लिखा तीस, तो एलसीएम आप सब निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से निकाल लोगे। जल्दी से एक बार सभी विद्यार्थी निकाल करके देखिएगा। तो आपको पता है एलसीएम निकालने का तरीका ये होता है, ये आप निकाल लेना, मैंने काफी बार बता भी चुका हूं, तो ये आपका होमवर्क रहेगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बयालीस आपके स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। एक वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है, तो वृत्त इस तरह होता है आपको पता है, और एक बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, जिनकी लंबाई क्या होती है, बराबर होती है, समान होती है। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उन साथियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर तैंतालीस आपके स्क्रीन के सामने है। एक घनाभ के विकर्ण की लंबाई जानने का सूत्र क्या होता है, तो घनाभ आप सबको पता होगा, जिसमें हम बात कर लेते हैं छह फलक होते हैं, जैसे हमारा कमरा होता है वो घनाभाकार होता है, उसमें विकर्ण आपको पता होता है क्या होता है, यानी विकर्ण निकालना हो तो आपको पता है लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर, ये सूत्र होता है। जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और आपको पता होगा घनाभ का आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, यानी एल बी एच होता है, और वो भी आपको ध्यान रखना है। क्षेत्रफल के बारे में, चारों दीवारों का क्षेत्रफल या संपूर्ण क्षेत्रफल, वो सूत्र भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर चौवालीस आपके स्क्रीन के सामने, एक समचतुर्भुज, थोड़ा सा ये क्वेश्चन समझने वाला है, बढ़िया क्वेश्चन है, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाइयां, चलिए समचतुर्भुज पहले मैं बना के बताता हूं, आपको समझ में बढ़िया आएगा। चलिए मैं बना देता हूं समचतुर्भुज, इस तरह का होता है, आपको पता है चारों भुजाएं क्या हो, बराबर हो, चारों भुजाएं क्या हो, बराबर हो। और आपको एक नियम पता होना चाहिए, सम चतुर्भुज के विकर्ण होते हैं वो नब्बे डिग्री पे काटते, कितने डिग्री पे, नब्बे डिग्री पे काटते, और सम हम कहते हैं लंब समद्विभाजित होते हैं। तो आपको पता होगा, पहले बात कर लेते हैं विकर्ण आपको दे रखे हैं, तो आप क्षेत्रफल तो डायरेक्ट निकाल पाओगे। क्षेत्रफल क्या होता है, एक बट्टा दो गुणा विकर्णों का गुणनफल होता है, तो आप कर दोगे चौबीस गुणा दस, चौबीस गुणा दस कर दोगे, आपका आराम से उत्तर आ जाएगा बारह बार कटा और एक सौ बीस, यानी क्षेत्रफल आपका आएगा कितना आएगा, क्षेत्रफल की वैल्यू आएगी एक सौ बीस। क्या आएगी एक सौ बीस, किस में आएगी, सेंटीमीटर का स्क्वायर आएगा। पहले बात तो आपको ऑप्शन देखते ही पता चल गया ऑप्शन नंबर आपका क्या राइट होगा, ए राइट होने वाला है। फिर भी आपको कंफर्म नहीं हो, आपको पता है ये भी हमें निकालना जरूरी है, क्या बावन आता है देख लेते। तो आपको पता है विकर्णों की लंबाई चौबीस और दस है, मैंने अभी बताया विकर्ण लंब समद्विभाजित होते हैं, तो एक मान लेते ये कितना है, ये आपका मान लेते में चौबीस है, कितना है चौबीस है, और ये कितना है दस है। थोड़ा हम मान लेते हैं ये विकर्ण आपको पता दे रखा है, तो आपको पता है लंब समद्विभाजित है, इसका मतलब ये विकर्ण इधर कितना रहा, इधर आपको पता है ये कितना रहा, केवल और केवल ये, ये इतना देखो मैं बता रहा हूँ आपको, तो ये कितना रहा इधर, थोड़ा मैं गहरा कर देता हूँ, ये आपका रहा बारह, बारह रहा, और ये बात कर लेते ये आधा इधर दिखाई दे रहा है ना आधा, चलिए ये कितना रहा दस का आधा कर दो पाँच, और बारह और पाँच यहाँ नब्बे डिग्री का कोण बना, ये क्या बना आपकी ये भुजा आ जाएगी, जो सम चतुर्भुज की भुजा है वो आपको पता है कर्ण होगा, यहाँ कर्ण होगा ना आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये त्रिभुज बना, यहाँ नब्बे डिग्री का कोण, पाँच और बारह के लिए कर्ण कितना आता है तेरह आता है, तो आपको पता है आपको निकालना परिमाप चारों ओर की लंबाई, तो तेरह गुणा चार करेंगे, तेरह चौकों कितना होता है बावन होता है। समझ में आ गया होगा, टेक्निकल वाले विद्यार्थियों के वैसे भी दिमाग ज़्यादा चलता है, तो आप आराम से समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं, दोबारा समझाने की जरूरत भी नहीं। चलिए ऑप्शन नंबर आपका क्या राइट होगा, ये राइट होगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर पैंतालीस आपके स्क्रीन के सामने, यदि एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है तो आयतन बताओ। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, वो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर होता है। क्या होता है ए स्क्वायर का मतलब यह भुजा है, ए का मतलब क्या है भुजा, इसका मतलब यह मान आपको दे दिया छियानवे, कितना दिया छियानवे दिया। छह से अब आपको पता है ए स्क्वायर बराबर क्या आएगा छियानवे बटे छह, छियानवे बटे छह का मतलब भाग दे के देखो सोलह आया, इसका मतलब ए का मान कितना आ गया, भुजा का मान आ गया चार, भुजा का मान चार आया। अब आपको आयतन निकालना है, आयतन का सूत्र आपको पता होगा ए क्यूब होता है, तो चार का क्यूब कितना होगा चौसठ होगा, चौसठ मीटर क्यूब, जो ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं बिल्कुल उनका जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर छियालीस आपके स्क्रीन के सामने, को विभाजित करने वाली बड़ी से बड़ी संख्या बताओ। ध्यान रखिएगा बड़ी संख्या बताओ जो शेषफल समान रहे। पहले बात तो आप ऑप्शन उठा के करो, अब आप ऑप्शन उठा के देखोगे पहले बात तो 25 तो नहीं होगा, पूरा पूरा भाग जा रहा है 25 में, आपका शेषफल समान रहना चाहिए, पच्चीस दूनी पचास या नहीं होगा, कंफर्म नहीं हुआ। बारह का भाग देके देखोगे बारह दूनी चौबीस, एक बचा। आगे बात कर लेते हैं, बारह का भाग दोगे आपको पता है बारह छक्के कितना होता है बहत्तर होता है, एक बचेगा। ये बात हो रहा है, लेकिन अभी हमें कन्फर्म नहीं करना है क्योंकि बड़ी से बड़ी संख्या बतानी है। तो आपको पता है तेईस लेके देखोगे, आप चौबीस लेके देखोगे ना, तो चौबीस का भाग देने पर भी प्रत्येक स्थिति में एक शेषफल रहेगा। इसका मतलब आपको कहा बड़ी संख्या बतानी, तो आपका जवाब तो दोनों रहे, लेकिन आपको कहा इनमें से बड़ी वाली बताओ, तो ऑप्शन नंबर जो डी बता रहे हैं ना बिल्कुल उनका जवाब सी। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है, तो ध्यान रखिएगा। आपको अब बारह कर देते कई विद्यार्थी, लेकिन आपको कहा बड़ी संख्या बतानी है, वैसे बारह भी है, वैसे छह भी है, छह भी है ना, छह का भाग भी, लेकिन बड़ी संख्या आपकी क्या होगी चौबीस होगी।
चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर सैंतालीस आपके स्क्रीन के सामने। छह सौ चौबीस में छोटी से छोटी संख्या क्या जोड़े ताकि वह पूर्ण वर्ग बन जाए? तो आपको पता होगा छह सौ पच्चीस होता है आगे वाली, जो पच्चीस का वर्ग है तो आपको पता कितना जोड़ना पड़ेगा, एक जोड़ना पड़ेगा। वैसे भी मैंने बूस्टर करवाया था, वहां बताया था आपको तरीका भाग विधि से। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं अड़तालीस आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। किसी संख्या का एक बटा तीन, एक बटा तीन बराबर आपको कितना दिया, चौसठ दिया। इसका मतलब एक बराबर कितना आएगा, चौसठ गुणा तीन बटे एक, चौसठ गुणा तीन बटे एक, और निकालना कितना, एक बटे दो के बराबर निकालना, गुणा में एक बटे दो। चलिए काट देते हैं, ये बत्तीस, बत्तीस को तीन से गुणा करके देखो, बत्तीस को तीन से गुणा करके देखो जल्दी से छियानवे आएगा क्या? जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं बिल्कुल उनका जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं उनचास आपके स्क्रीन के सामने। किसी संख्या में 21 जोड़ने पर उसके तीन गुना से सात कम है तो वह संख्या क्या है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आपको क्या संख्या हमने कितनी मानी, कोई भी संख्या हमें बोले तो x मान लेते, क्या मान लेते हैं, x मान लेते हैं। x में 21 जोड़ो, x प्लस इक्कीस, और बात कर लेते हैं तीन गुणा करो तीन एक्स और उससे सात कम है, इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है। ये तो बात आपको दी है, काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी दे दिया है, तो आराम से आप कर लोगे। अब बात कर लेते हैं x को एक तरफ मेल दो, यानी तीन में से x घटेगा दो एक्स बराबर, और सात को इधर ले आओ अट्ठाईस, कितना अट्ठाईस, तो आपको पता है x बराबर कितना आएगा, चौदह आएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे हैं, ये बता रहे हैं, बिल्कुल उनका जवाब सही है, तो आराम से कर लोगे, आपका जवाब होगा चौदह। वैसे भी देख लो, आपको पता है ऑप्शन उठा के भी आप कर सकते हो। चौदह लेके देखते, चौदह में इक्कीस जोड़ा कितना हुआ, चौदह प्लस इक्कीस कर दो, आपको पता है कितना आएगा, पैंतीस आएगा क्या, पैंतीस ही आएगा ना, बिल्कुल। और आगे कह रखा है तीन गुणा, चौदह का तीन गुणा कितना होता है, चौदह तिया बयालीस, और बयालीस में से सात कम कर दो कितना आ रहा है, पैंतीस आ रहा है क्या? इसका मतलब बिल्कुल ये दोनों बराबर हो रहा है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए आपका मैच कर रहा है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पचास आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। किसी वर्ग की भुजा पांच मीटर है तो उसका परिमाप बताओ। अरे वर्ग का परिमाप क्या होता है, परिमाप आपको पता है वर्ग का परिमाप क्या होता है, फोर एस या कहे चार गुणा भुजा होता है ना, फोर ए कह दो फोर एस कह दो, कई बार तो सूत्र ही आ जाता है, चार गुणा पांच कर दो, परिमाप ही तो निकालना है, बीस आएगा, कितना आएगा, बीस आएगा। और बीस ऑप्शन नंबर जो ये बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और आपको कहता है क्षेत्रफल बताओ तो भुजा स्क्वायर यानी पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है। ये थी दोस्तों टेक्निकल वालों के लिए क्लास, जिन्होंने जीडी वालों ने यदि इस क्लास में आपने चालीस प्लस कर दिए तो आप मान के चलिए आपके हम कह सकते हैं पैंतालीस से ऊपर है। चालीस प्लस जिन विद्यार्थियों ने जीडी वालों ने कर दिया, इसका मतलब उन्होंने कितना कर दिया है, उन्होंने पैंतालीस से ऊपर कर दिया है। और ये ध्यान रखिएगा क्योंकि पाँच चार क्वेश्चन जो मैंने फिजिक्स के कराए वो जीडी वालों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने बता भी दिया था। और टेक्निकल वालों के इस क्लास में कितने सही हुई है कमेंट करके बताइएगा। और आपको क्लास कैसी लगी क्या आप कमेंट करके बताइएगा। क्लास यदि अच्छी लगी तो दिल से लाइक करके जाएगा। और जो विद्यार्थी पहली बार चैनल पे आया था वो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा। चलिए दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।